Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की प्रिपरेशन CAT की बहुत अच्छी चल रही है और अब CAT, XAT, IFT से रिलेटेड वीडियोस फ्रिक्वेंटली आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, अभी हमारा IPM से हो गया एग्ज़ाम, हमारा IPM इंदौर का, अब हमारा कंसंट्रेशन CAT पे भी रहेगा। ठीक है, तो कुछ काम की बातें मैं बता देता हूँ, ध्यान से पूरा वीडियो देखना, आपको काफ़ी सारी हो सकता है चीज़ें नई नई पता चले, है ना। और मैं क्या क्या करने वाला हूँ अगले तीन चार महीने में, वो भी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी, तो ध्यान से पूरी चीज़ें सुनना। ठीक, देखो ये तो आपको वैसे पता ही होगा कि आई एम बैंगलोर इस बार कंडक्ट करवाने वाला है CAT, है ना। देखो एक साइक्लिसिटी चलती है, उसी साइक्लिसिटी के हिसाब से सब होता है, अनलेस कुछ ड्रास्टिक चेंज ना हो, तो इस बार ऐसा कुछ है नहीं, तो आई एम बैंगलोर ही कंडक्ट करने वाला है, है ना। आज हम बात करेंगे Expected Date, आपको पता ही होगी, पैटर्न की। पैटर्न का मैं अपना लॉजिक से बताऊंगा कि पैटर्न मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए, ठीक है। और हाँ, वीडियो पसंद आते हो चैनल के तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन पे क्लिक कर देना, ठीक। और जितने भी स्टूडेंट्स नए नए चैनल से ऐड हुए हैं, अब उनको काम की चीज़ें बता देता हूँ, फिर इन सब बारों में बात करेंगे। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाइएगा, प्लेलिस्ट के पे आपको टफ से टफ क्वेश्चन के बहुत ईजी सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, ठीक है। आपको CAT, XAT, IIFT, CMAT और SRCC के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, ठीक है। टफ से टफ के बहुत ईजी। और हमने लास्ट ईयर, अच्छा अब ध्यान से सुनना, last year I am Ahmedabad conduct करवा रहा था, तो हमने एक सीरीज लाए थे I am Ahmedabad question series, है ना। प्लेलिस्ट पे आपको ये भी मिल जाएगी। तो इस बार आप बताना, आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो इस बार मैं कंडक्ट करूंगा आई आई एम बैंगलोर की क्वेश्चन सीरीज। इसमें क्या होगा, अभी तक CAT जब से चालू हुआ है, मतलब जब से तो नहीं क्या, 1990 से लेके अभी तक आई एम बैंगलोर ने जितने भी क्वेश्चंस पूछे हैं CAT में, वो मैं आई एम बैंगलोर सीरीज एक लाऊंगा, उसमें कवर कर दूंगा। तो अगर आपको ये सीरीज ये फ्री में प्रोवाइड करूंगा ये, ठीक, तो आप ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। और हाँ, अगर आपको हमारा कोर्स परचेस करना है, अभी भी टाइम है, कर सकते हो, ठीक है। तो आप हमारी website W W W dot cat I P mat dot com पर जाके परचेस कर सकते हो, ठीक है। तो या तो सो कॉल्ड ब्रांड के नामों के पीछे भाग लो, या हमारा सबसे अच्छा कोर्स ले लो, ठीक है। बहुत कुछ सीखने को मिलता है इसमें, ठीक। तो Expected Date की बात करते हैं। देखो CAT जो होता है हर बार, अब CAT ही की नहीं बाकी एग्जाम्स की भी समझ लो, CAT जो होता है ये होता है नवंबर लास्ट वीक में, जो भी संडे आ जाए, है ना। तो इस बार ये ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर को होने वाला है इस हिसाब से। इसके next Sunday, just next Sunday को हो जाता है आपका आई I F T, है ना। तो ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर, चार दिसंबर को आपका हो सकता है आई I F T हो जाए। और जेड का भी फिक्स है जनवरी फर्स्ट संडे, जनवरी का जो भी फर्स्ट संडे होगा, ठीक। ये तीन चीज़ें ध्यान रखना, ये फिक्स है। और मेन में इन्हीं तीन मेन एग्जाम की बात करता हूँ। CMAT आजकल ऊपर नीचे होता रहता है, एस आर सी सी भी मार्च करीब में होता है, ठीक। अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड पैटर्न की। तो ध्यान रखो पिछले दो साल से क्या हो रहा था, कोविड के चक्कर में पैटर्न चेंज हुए थे, है ना, क्योंकि दो की जगह तीन शिफ्ट में पेपर हो रहा था। अब क्या हुआ इस साल से बाकी एग्जाम्स को भी जो मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो बाकी एग्जाम में भी क्या हुआ, उन्होंने पुराने पैटर्न पे लेना चालू कर दिया। लाइक मैं तो I P M की क्लास भी लेता हूँ, तो आई एम इंदौर जो IPMAT कंडक्ट करवाता है पिछले दो साल से, उसने भी I P M Indore का टाइम कम कर दिया था। लाइक टू आवर्स का वो होता था, तो वन आवर थर्टी मिनट के ये लोग एग्जाम कंडक्ट करवाते थे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम कर दिए थे। इस बार IPMAT Indore भी टू आवर्स का ही हुआ है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस इन्हें तीन स्लॉट वैसे ही रहे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ है पैटर्न में, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो चलता है। तो मुझे पर्सनली लग रहा है, और मेरी गेसिंग हमेशा सही होती है, आप में से जो लोग मुझे जानते हैं वो जानते होंगे, ठीक है। गलत हो जाए तो अब ये वायरल मत कर देना वीडियो की, ऐसा बोल रहा था, ठीक। तो CAT 2022 शिफ्ट इसमें दो ही होंगी, है ना, दो शिफ्ट में ही होना चाहिए। थ्री आवर्स का पेपर होना चाहिए, है ना। थ्री आवर्स का पेपर होगा तो तीन सेक्शन होंगे। अब इसमें ये थोड़ी बहुत खुचुर पेंच कर सकते हैं, वैसे 99% इसके भी चांसेस नहीं करेंगे। तो पहला सेक्शन वर्बल एबिलिटी का रहेगा, दूसरा एल आर डी I का रहेगा और तीसरा आपका क्वांट का रहेगा। इसी सीक्वेंस में पेपर होता है, ठीक। इसमें आपके आ जाएंगे थर्टी फोर क्वेश्चन, इसमें भी थर्टी फोर क्वेश्चन और इसमें थर्टी टू क्वेश्चन, है ना। तो ये पैटर्न रहेगा। तीनों के लिए इंडिविजुअल आपको वन आवर ही मिलेगा, ठीक। तो उम्मीद है अभी तक आपने मॉक टेस्ट देना चालू कर दिए होंगे और इसी हिसाब से आपकी प्रैक्टिस चल रही होगी, ठीक है। हमारी टेस्ट सीरीज़ में भी एक प्लस पॉइंट रहता है, आप हमारी वेबसाइट पे जाके टेस्ट सीरीज़ परचेस करना चाहो तो कर सकते हो, है ना, MBA test series. उसमें हमारी टेस्ट सीरीज़ में पिछले मैं अपने दस साल का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ऑन एन एवरेज जो परसेंटाइल इसमें आते हैं रियल CAT में भी उतने ही आते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है बस, ठीक। तो मॉक टेस्ट अब ज़्यादा से ज़्यादा दो। और आगे के वीडियोस में देखो अभी मैं बहुत सारी चीज़ें लाने वाला हूँ, जेड से रिलेटेड वीडियोस लाने वाला हूँ, एफ टी से रिलेटेड लाने वाला हूँ, आई एम बैंगलोर की क्वेश्चन सीरीज़ चालू करूँगा अगर आपके अच्छे रिस्पॉन्स रहे, प्लस बहुत सारी और भी आपको स्ट्रेटेजी बताते रहूँगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको बस चैनल से जुड़े रहना है, लाइक सब्सक्राइब करो और हमारे चैनल को भी ब्रांड बनाओ, ठीक। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.